मन का भटकाव सिर्फ पश्चिम में नहीं होता जो अपना ध्यान भटकाना चाहते हैं, उनके लिए भटकने के लिए हर जगह हैं, सिर्फ पश्चिम में ही नहीं और बस आज ही नहीं, हजार साल पहले भी लोग भटक जाते थे, मेरा यकीन कीजिए ये मत सोचे कि हजार साल पहले हर कोई एकागर और शांदार था, नहीं वो उतने ही अच्छे या उतने ही बुरे थे जितने की आप हैं वो भी छोटे ग्रूप में गपशब करते थे अब हम दुनिया भर में गपशब कर रहे हैं खुद को याद दिलाईए, कल सुबह जब आप जाकते हैं तो चेक कीजिए, अभी तक मैं जिन्दा हूँ क्योंकि हर दिन इस धर्ती पर दस लाख से भी जादा लोग मर जाते हैं आप कल सुबह जाग गए, लाखों लोग कल सुबह नहीं जागे, कल सुबह नहीं जागेंगे, यकीन मानिये आप जाग गए, बस चेक करें, आप अभी भी जिन्दा हैं? बहुत बढ़िया है, आप अभी जीवित हैं कम से कम क्या आप मुस्कुरा सकते हैं? ओ, मैं अभी जिन्दा हूँ बस उन तीन, चार, पांच लोगों को भी चेक करें, जो आपके जीवन में वाकई माइने रखते हैं क्योंकि अगर दस लाख लोग मर गए, तो कम से कम एक करोड लोगों ने अपने किसी प्रियेजन को खो दिया है तो वो सब ही जो आपके लिए वाकई माइने रखते हैं, आप जीवित हैं, वो जीवित हैं, बहुत बढ़िया, आज बहुत जबरदस दिन है इसे हलके में मत लीजे, ये कोई मजाग नहीं है, क्योंकि मैं आपको ये इसलिए याद दिला रहा हूँ, क्योंकि जादातर लोग सोचते हैं, दूसरे लोग मरते हैं मैं नहीं, सिर्फ दूसरे लोग मरते हैं, नहीं नहीं, आप और मैं भी मरेंगे सद्गुरु मैं एक अध्यात्मिक सवाल पूछ रहा हूं और आप मुझे डरावनी चीज़ें याद दिला रहे हैं नहीं, इसमें डरने को कुछ नहीं है मौत एक ऐसी चीज है, जो हम सब के लिए है हमारे बारे में जो चीज एक सी है आप चाहे काले, सफेद, नीले पीले हों आप जिस तरह भी हों, आदमी, औरत या दूसरे छेलिंग आप चाहे जो कुछ हो हम सब के बीच जो एक चीज समान है, वो है हम एक दिन मर जाएंगे मृत्यों की सार्व भौमिक्ता को देखें जब आप खुद को याद दिलाते हैं कि आप नश्वर हैं सिर्फ तभी अपने अस्तित्व की भौत्तिक्ता से परे कुछ और जानने की चाहत एक सक्रिय प्रक्रिया बनती है आप ग्रहन शील्ड सिर्फ तभी बनेंगे जब आप जान जाते हैं कि ये शरीर जो आप ढो रहे हैं ये मनोवैग्यानिक नाटक जिससे आप गुजर रहे हैं अभी ये सब चल रहा है लेकिन एक दिन ये खत्म हो जाएगा बहुत आसानी से ये खत्म हो जाएगा आपको बस इंतजार करना है देखिए मृत्यु को हासिल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है बस इंतजार करना है अपने और दूसरों के लिए भी लोग आकर कहते हैं सद्गुरु ये आदमी मेरा दुशमन मैं इसे सहन नहीं कर सकता मैं कहता हूँ बस इंतजार कीजिए आपको कुछ नहीं करना है, बस इंतजार कीजिए एक नएक दिन आपको उससे छुटकारा मिल जाएगा, या तो वो मरेगा या आप तो ऐसा करें हर घंटे, अभी साड़े साथ बज़े हैं, मैं अभी जिन्दा हूँ, बढ़िया आज साड़े छे से साड़े साथ बज़े तक आप जानते हैं कितने लोग मर गए, लेकिन अभी मैं उनमें से नहीं हूँ तो अगर आप अपने नश्वर प्रकृति के प्रती लगातार सचेतन हैं, तो आप अपने अस्तित्व के अध्यात्मिक आयाम के प्रती सौ फिसदी जीवन्त हो जाएंगे क्योंकि कहीं न कहीं, ऐसा नहीं कि बौधिक रूप से आप नहीं जानते, लेकिन अपने अनुभव में आप अमर हैं क्योंकि जब मैं आपके खरीदेवे जूतों की संख्या देखता हूँ, तो ऐसा लगता है कि आप 10,000 साल तक जीने वाले हैं कपड़ों और जूतों की संख्या, जब मैं उन्हें देखता हूँ, ऐसा लगता है कि तमामों लोग 1000 या 10,000 साल जीने का सोच रहे हैं नहीं, नहीं, यह जीवन बहुत छोटा है, अगर आप जानते हैं कि यह जीवन छोटा है और आप निश्य ही नश्वर हैं, तो हम इसे योग से लंबा करने की कोशिश करेंगे, हम इसे खीचने की और इसे थोड़ा और लंबा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप फिर भी अगर आप अपने जीवन के हर पल में इस बात के प्रती जागरुक हैं, शुरुवात में थोड़ा संघर्ष हो सकता है, लेकिन फिर भी खुद को हर मिनट याद दिलाईए कि मैं नश्वर हूँ, किसी दिन मैं मर जाऊंगा, और ये आज भी हो सकता है। प्रती जिसका मैं प्रतीक हूँ.